नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अब से हिमाचल प्रदेश में होगी ये नई भर्ती, टेंथ क्लास रिजल्ट 2021 बिग अपडेट। तो क्या अपडेट आई है पूरी जानकारी बताएंगे, वीडियो पर बने रहें। अगर आप चैनल पर नए, चैनल को SUBSCRIBE कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की लेटेस्ट अपडेट की जानकारी मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। हिमाचल प्रदेश में एचएस की तर्ज पर एचआरएस गठित भर्ती, पदोन्नति नियम अलग से बनेंगे। आबकारिक एवं कराधान मामलों के लिए यह अधिकारियों की एक विशेषज्ञ एवं समर्पित सेवा होगी। हिमाचल प्रदेश सरकार हिमाचल प्रदेश में आबकारिक एवं कराधान मामलों के निस्तारण के लिए हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवा एचएस की तर्ज पर हिमाचल प्रदेश राजस्व एवं राजस्व कर एवं आबकारिक सेवा Himachal Pradesh revenue tax and excise service सृजित की गई है। इसकी सूचना भी जारी हो गई है। तो जो ये नई जो एचआरएस भर्ती है, तो जो भी हिमाचल प्रदेश में रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जो भी भर्तियां होगी, जो भी काम होगा, वो एचआरएस संभालेंगे। और एचआरएस से भर्तियों पर क्या जो है असर पड़ेगा, इसमें जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में भर्तियां होती हैं जैसे पटवारी की, तो पटवारी की भर्ती अब जल्द से जल्द जो है उसका प्रोसेस जो है होगा अब, क्योंकि जो इसके लिए इन्होंने एचआरएस जो नई पोस्ट जो क्रिएट की है, तो इसके लिए इन्होंने एक अलग से ऑफिसर जो है अब बैठाया जाएगा, तो जो कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के सारे काम को देखेगा। तो इससे बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है जो आने वाली भर्तियां होंगी रेवेन्यू डिपार्टमेंट में। तो आगे बताते हैं पूरी जानकारी। अतिरिक्त मुख्य सचिव आबकारी एवं कराधान जेसी शर्मा की तरफ से जेसी शर्मा की तरफ से जारी अधिसूचना में बताया गया है कि आबकारी एवं कराधान मामलों एक्साइज एंड टैक्सेशन मैटर के लिए ये अधिकारियों की एक विशेषज्ञ एवं समर्पित सेवा होगी। इसके सेवा भर्ती एवं पदोन्नति नियम अलग से बनेंगे। आने वाले वक्त में एचएस की तर्ज पर ही इस सेवा के लिए भी भर्ती प्रक्रिया हो सकती है। आगे बताते हैं जो लेटेस्ट स्कूल अपडेट है। ग्रेडिंग के आधार पर दर्शाए जाएं दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों का रिजल्ट, शिक्षा बोर्ड बीओडी सदस्यों ने दिया सुझाव। पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं। हिमाचल प्रदेश में दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों को प्रमोट करने के लिए इस बार उनके अंक नहीं बल्कि ग्रेडिंग मार्कशीट पर दर्शाए जाएं। साथ ही हिंदी विषय के पेपर की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कर मिले अंकों को आधार बनाने की सलाह बीओडी सदस्यों ने बोर्ड को दी है। गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई बैठक में बीओडी के सदस्यों ये सुझाव बोर्ड प्रबंधक को दिया। जानकारी के अनुसार दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों को प्रमोट करने के सरकार की ओर से जारी निर्देशों के चलते स्कूल शिक्षा बोर्ड प्रशासन बुद्धिजीवियों से इस संबंध में चर्चा कर रहा है।
इसी कड़ी में गुरुवार को बोर्ड प्रशासन ने बीओडी के सदस्यों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चर्चा की। बीओडी के सदस्यों की एक राय थी कि नियमित मैट्रिक के परीक्षार्थियों को फर्स्ट व second term pre board internal assessment और प्रैक्टिकल एग्जाम के आधार पर अंक आवंटित करने के लिए एक प्रक्रिया अपनाई जाए, जिसमें मैट्रिक कक्षा के हिंदी के पेपर की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करवाकर प्राप्त अंकों को आधार मानकर एक प्रक्रिया भी बनाई जाए। परीक्षा परिणाम पर अंकों के साथ ग्रेडिंग दर्शाई जाए। बीओडी सदस्यों ने एसओएस के मैट्रिक परीक्षार्थियों को प्रमोट करने के लिए भी ठोस नीति बनाने का सुझाव दिया। बैठक में बीओडी के सदस्य रमेश शर्मा, भागचंद चौहान, दिलीराम, डॉक्टर शिवदयालन, जगवीर चंदेल, नीना शर्मा, राजेश ठाकुर, पवन संख्यान, नरेंद्र सूद, आर के दिप्टा उपस्थित रहे। बोर्ड की ओर से चेयरमैन डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी व सचिव अक्षय सूद ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक में हिस्सा लिया। Board chairman doctor Suresh Kumar Soni ने कहा कि बीओडी के सदस्यों व बुद्धिजीवियों के सुझाव के बिना मैट्रिक परीक्षार्थियों को जमा एक में प्रमोट करने के लिए ठोस नीति बनाना असंभव है। परीक्षार्थियों के भविष्य के मद्देनजर प्राप्त सुझावों पर चर्चा के बाद उन्हें क्रियान्वित कर एक नीति बनाई जाएगी। उसी अनुरूप मैट्रिक परीक्षार्थियों को जमा एक कक्षा में प्रमोट किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आपको बताई HP board of school education Dharamshala की तरफ से। तो I hope आपको दोनों अपडेट्स अच्छे से पता लगी होंगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद, जय हिमाचल।